चिनमयानन बापुजी महराज का मैं स्वागत करता हूँ श्रीराम कथा पहचान है मेरी श्रीकृष्वन कथा ये जान है प्रोसेस होता क्या है? तो जब मैं सती अनुस्विया पहुचा तो वहाँ पर मैंने वस्तर भी त्याग दिया नगनवस्ता में, शित्रपूट में, आप में छे महीने, तपत से हैं 574 कथाएं करने के बाद बापु आज राम को किस तरह व्याक्षाईत करते हैं? भगवान राम का नाम जुबा पर आता है और आखें भरने लग जाती है यह जो शब्द है राम, यह शब्द को थोड़ा व्याक्षा करिए राम वो हैं जिनके एक रोएं में करोडो ब्रम्हांड हैं और एक रोएं से करोडो करोडो ब्रम्हां, करोडो विश्णू, करोडो महेश प्रगट होते हैं रावन जलाए नहीं जा रहा है और अब तो ऐसे मंदिर हैं को तो समाज में एक विभक्त तरह का विचारा आ रहा है बुराई कितनी भी महान हो जाए बुराई कभी भी स्विकार्य नहीं होती है रावन ने भी दस वार अपना सिर काटकर शिब जी को चड़ा दिया फिर भी रावन समाज के लिए आदर शुनी हो सकता है एक विमर समाज में आजकर ये चलाया कि राम ने कभी सीता का परित्याजी नहीं किया सीता जी की इच्छा थी कि इन सब से निकल कर मैं कुछ दिनों तक रिशियों के आश्रम में जाकर सेवा करो कुछ ऐसी चीजें हैं जो आम लोगों नहीं पता थी राम जी की बहन के ये अलग-लग रामायनों में इसके कहीं सारे जिक्राते हैं माता कौशलिया को एक पुत्री थी